HVAC तकनीशियन साक्षात्कार प्रश्न और उत्तर। निश्चित रूप से। नमूना उत्तरों के साथ कुछ सामान्य HVAC तकनीशियन साक्षात्कार प्रश्न नीचे दिए गए हैं। प्रश्न, आपको HVAC तकनीशियन बनने के लिए किस बात ने प्रेरित किया? उत्तर, मुझे हमेशा से प्रौद्योगिकी में रुचि रही है और अपने हाथों से काम करना अच्छा लगता है।
क्या समस्या लगा है? क्या समस्या
HVAC सिस्टम मुझे आकर्षित करते हैं क्योंकि वे यांत्रिक और विद्युत तत्वों को जोड़ते हैं, जिसके लिए समस्या समाधान कौशल की आवश्यकता होती है।
करते क्या समस्या है? क्या समस्या लगा?
इसके अतिरिक्त, मुझे यह सुनिश्चित करके लोगों को आराम प्रदान करने में संतुष्टि मिलती है कि उनकी हीटिंग और कूलिंग प्रणालियाँ कुशलतापूर्वक काम करती हैं। प्रश्न, आप खराब HVAC सिस्टम की समस्या का निवारण कैसे करते हैं? उत्तर, किसी खराबी से निपटते समय मैं सबसे पहले ग्राहक से समस्या के बारे में जानकारी इकट्ठा करता हूँ और संपूर्ण दृश्य निरीक्षण करता हूँ। फिर मैं एक व्यवस्थित दृष्टिकोण का पालन करता हूँ, फिल्टर, थर्मोस्टेट्स, मोटर और विद्युत कनेक्शन जैसे घटकों की जांच करता हूँ। मैं मूल कारण की सटीक और कुशलता से पहचान करने के लिए नैदानिक उपकरणों का उपयोग करता हूँ। समस्या निवारण के दौरान सुरक्षा हमेशा प्राथमिकता होती है। प्रश्न, क्या आप प्रशीतन चक्र की व्याख्या कर सकते हैं? उत्तर, प्रशीतन चक्र वह प्रक्रिया है जिसके द्वारा एक HVAC प्रणाली घर के अंदर की हवा को ठंडा करती है। इसमें चार मुख्य घटक शामिल हैं: कंप्रेसर, कंडेंसर, विस्तार वाल्व और बाष्पीकरणकर्ता। रेफ्रिजरेंट इन घटकों के माध्यम से घूमता है, उच्च दबाव, उच्च तापमान वाली गैस से कम दबाव, कम तापमान वाले तरल में बदलता है और फिर वापस गैस में बदल जाता है। घर के अंदर की हवा से गर्मी को अवशोषित करता है और इसे बाहर छोड़ता है। प्रश्न, आप HVAC मरम्मत के दौरान सुरक्षा नियमों का अनुपालन कैसे सुनिश्चित करते हैं? उत्तर, HVAC कार्य में सुरक्षा सर्वोपरि है। मैं हमेशा सुरक्षा दिशानिर्देशों का पालन करता हूं और व्यक्तिगत सुरक्षा उपकरण पीपीई का उपयोग करता हूं। कोई भी मरम्मत शुरू करने से पहले मैं यह सुनिश्चित करता हूं कि बिजली स्रोत काट दिए जाएं और क्षेत्र सुरक्षित कर दिया जाए। मैं रेफ्रिजरेंट्स को उचित तरीके से संभालने और पर्यावरण नियमों के अनुसार उनका निपटान करने के बारे में भी मेहनती हूँ। प्रश्न, आप निवारक रखरखाव कार्यों को कैसे करते हैं?
उत्तर HVAC सिस्टम को कुशलतापूर्वक चलाने और महंगी खराबी से बचने के लिए निवारक रखरखाव आवश्यक है। मैं एक व्यापक चेकलिस्ट का पालन करता हूँ, घटकों का निरीक्षण और सफाई करता हूँ, चलने वाले हिस्सों को चिकनाई देता हूँ, रेफ्रिजरेंट के स्तर की जांच करता हूँ और थर्मोस्टेट्स को कैलिब्रेट करता हूँ। नियमित रखरखाव से सिस्टम का जीवनकाल बढ़ाने में मदद मिलती है और बड़ी मरम्मत की संभावना कम हो जाती है। प्रश्न, क्या आपने विभिन्न प्रकार के HVAC सिस्टम के साथ काम किया है? अपने अनुभव का वर्णन करें। उत्तर, हाँ, मेरे पास विभिन्न HVAC सिस्टम के साथ काम करने का अनुभव है, जिसमें split system, packaged unit, heat pump और डक्टलेस मिनी स्प्लिट्स शामिल हैं। मैंने आवासीय और वाणिज्यिक दोनों प्रणालियों के साथ काम किया है, जिससे मुझे अपने कौशल को विभिन्न वातावरणों और उपकरणों में ढालने की अनुमति मिली है। प्रश्न, आप समय संवेदनशील मरम्मत या आपातकालीन सेवा कॉल को कैसे संभालते हैं? उत्तर, समय के प्रति संवेदनशील मरम्मत और आपात स्थिति के लिए त्वरित सोच और निर्णायक कार्रवाई की आवश्यकता होती है। जब मुझे ऐसे कॉल आते हैं तो मैं समस्या की गंभीरता और स्थान की निकटता के आधार पर उन्हें प्राथमिकता देता हूँ। मैं अनुमानित आगमन समय प्रदान करने और पूरी प्रक्रिया के दौरान उन्हें सूचित रखने के लिए ग्राहक के साथ प्रभावी ढंग से संवाद करता हूँ। प्रश्न, आप नवीनतम HVAC प्रौद्योगिकियों और रुझानों से कैसे अपडेट रहते हैं? उत्तर, मैं निरंतर सीखने और व्यावसायिक विकास में विश्वास करता हूँ। मैं नवीनतम HVAC प्रौद्योगिकियों और सर्वोत्तम प्रथाओं से अपडेट रहने के लिए उद्योग कार्यशालाओं, सेमिनारों और ऑनलाइन पाठ्यक्रमों में भाग लेता हूँ। मैं उद्योग प्रकाशन भी पढ़ता हूँ और अन्य पेशेवरों के साथ ज्ञान का आदान प्रदान करने के लिए HVAC मंचों में भाग लेता हूँ। याद रखें, ये नमूना उत्तर प्रदान करते समय HVAC तकनीशियन के रूप में अपने स्वयं के अनुभवों और विशेषज्ञता के आधार पर उन्हें वैयक्तिकृत करना आवश्यक है। आपके साक्षात्कार के लिए शुभकामनाएं।